सभी दर्शकों का PunjabKesari.Com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 20 मई 2024 दिन सोमवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के चैत्र कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है जो तीन बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। आज पाँच बजकर छियालीस मिनट तक चित्रा नक्षत्र है, इसके बाद स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। आज बारह बजकर दस मिनट तक सिद्धि योग है, इसके बाद व्यातिपात योग शुरू हो जाएगा। आज तीन बजकर उनसठ मिनट तक बालवकरण है और फिर तैतिलकरण की शुरुआत हो जाएगी। आज चंद्रमा साय चार बजकर तीस मिनट तक कन्या राशि में रहेंगे, उसके उपरांत तुला राशि में गोचर करेंगे। आज सूर्योदय प्रातः पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा। आज सूर्यास्त शाम को छह बजकर उनसठ मिनट पर होगा। आज चंद्रोदय साय चार बजकर अट्ठारह मिनट पर होगा। वहीं चंद्रास्त की बात करें तो मंगलवार तीन बजकर सत्तावन मिनट पर चंद्रास्त होगा। आज अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से शुरू होकर बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। वहीं अमृत काल की बात करें तो आज दस बजकर बयालीस मिनट से शुरू होकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक अमृत काल रहेगा। आज ब्रह्मा मुहूर्त सुबह चार बजकर ग्यारह मिनट से शुरू होकर चार बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। आज सोमवार को राहु काल सात बजकर छब्बीस मिनट से शुरू होकर नौ बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। आप सभी के लिए आज का सुविचार है कि दुनिया में विपत्ति से बढ़कर अनुभव सिखाने वाला आज तक एक भी विद्यालय नहीं खुला, इसीलिए अपनी परेशानियों से जीवन के सबक सीखिए और निरंतर आगे बढ़ते जाएं। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो यदि आज आप दोपहर चार बजकर तीस मिनट से पहले यात्रा के लिए निकलते हैं तो पूर्व या दक्षिण दिशा की यात्रा आपके लिए लाभदायक होगी। यदि इसके बाद यात्रा आरंभ करते हैं तो पश्चिम या दक्षिण की यात्रा से लाभ उठाया जा सकता है। पंचांग के बाद पहले बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। किसी भी रूम में उत्तर और पूर्व की दीवार से सटाकर कोई हैवी फर्नीचर नहीं रखना चाहिए, खासतौर पर वह रूम जो कि आपका बेडरूम हो। बेडरूम में भारी अलमीरा आदि के लिए दक्षिण और पश्चिम की दीवारें सबसे अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पर भारी फर्नीचर होने से इस रूम में रहने वालों की मानसिक क्षमता हमेशा तरोताज़ा बनी रहती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन से लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन से लोगों को आज ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है, चलिए इस पर नज़र डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों के लिए शत्रु आपका नुकसान करने की कोशिश करेंगे लेकिन कामयाब नहीं होंगे। व्यापार में लाभ की स्थिति बनने की पूरी संभावना बन रही है। अपने प्रयासों में तेजी दिखाएं। व्यापार में परिश्रम का पूरा फल मिल जाने से प्रसन्नता से दिन व्यतीत होगा। पारिवारिक जीवन की राह थोड़ी कठिन होगी। आय का स्रोत बढ़ाने के लिए आप कुछ अतिरिक्त करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग होगा लेमन और लकी नंबर साबित होगा सोलह। भाग्य आज पिचासी प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए देवी माँ की पूजा वंदना करें। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए आज आपकी राशि से चंद्रमा की स्थिति तो ठीक है, लेकिन दूसरे ग्रह खराब स्थिति में होने से पूरा लाभ मिलने में शंका है। फिर भी अपने प्रयास जारी रखें, लेकिन रिपोर्ट अच्छी नहीं जाएगी। तरल पदार्थों से आपको लाभ हो सकता है। आज करियर में नए अवसर की प्राप्ति हो सकती है। आज कार्यस्थल पर आपकी बौद्धिक क्षमता का इम्तिहान होगा। आज घरेलू खुशियां बचाने के लिए आपको प्रयास करने होंगे। अपने करीबी रिश्तेदारों से भी अपना व्यक्तिगत रहस्य शेयर ना करें। आज के लिए भाग्यशाली रंग आपका होगा महरून और आपका लकी नंबर है एक। भाग्य आज नब्बे प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए गणेश जी की आराधना करें।
मिथुन राशि वाले लोगों के लिए सोचे गए कार्य के पूर्ण होने की संभावना है। अपने प्रयासों में तेजी दिखाएं। चंद्रमा आपके पक्ष का है, इसीलिए साय तक कोई शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। समाज में आपकी बातों को सुना जाएगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। नया अनुबंध की आर्थिक पृष्ठभूमि को मजबूत करेगा। आपकी गरिमाई उपस्थिति आपके लव पार्टनर के उत्साह को बढ़ाएगी। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग है हरा और लकी नंबर साबित होगा छह। भाग्य अस्सी प्रतिशत तक आज आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए गणेश जी की पूजा करें। कर्क राशि वाले लोगों के लिए यात्रा का योग है। थोड़ी कोशिश में धन लाभ होगा। बिजनेस यात्रा के लिए दिन ठीक है। किसी नए बिजनेस की योजना पर आज बात हो सकती है। अविवाहितों को कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति हो सकती है। आज आपको कार्यस्थल पर क्रिएटिविटी का सर्वोत्तम उपयोग करने में बहुत कठिनाई होगी। आज आप अपने रिश्तेदारों के साथ का आनंद लेंगे। बच्चों की उच्च शिक्षा की पढ़ाई को लेकर प्रवेश प्रक्रिया में मदद करेंगे। उच्च शिक्षा के लिए आप एजुकेशन लोन भी ले सकते हैं। आज भाग्यशाली रंग होगा आपका सुनहरा और आपका लकी नंबर साबित होगा अठारह। भाग्य आज पचानवे प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए श्री कृष्ण की पूजा करें। सिंह राशि वाले लोगों के लिए नए लोगों से संपर्क बनाना लाभदायक साबित होगा। मान सम्मान को ठेस पहुंच सकती है। पर्यटन की योजना भी बन सकती है। किसी धार्मिक स्थान पर जाने से मन को संतोष मिलेगा। पूजा और धर्म में समय और धन का व्यय हो सकता है। आज आपको कार्यस्थल पर सुव्यवस्था लाने के लिए गंभीर प्रयास करने पड़ेंगे। आज आपके नेतृत्व क्षमता का विकास होगा। आर्थिक लेन देन करने से बचें। आज आपके निवेश आर्थिक हानि कराएंगे। जीवन साथी के साथ शाम का समय तनावपूर्ण रहेगा, इसीलिए सावधान रहें। आज के लिए भाग्यशाली रंग होगा आपका केसरिया और लकी नंबर साबित होगा पाँच। भाग्य आज पैंसठ प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए हनुमान जी की पूजा करें। कन्या राशि वाले लोगों के लिए कुछ कामों में भाग्य आपका साथ देगा, लेकिन कुछ में नहीं, इसीलिए निराश होने की आवश्यकता नहीं है। सरकार की तरफ से कुछ परेशानी उत्पन्न हो सकती है। व्यापार पक्ष लाभदायक रहेगा। आज यात्रा के योग भी हैं। आपको अपने व्यक्तिगत जीवन में तो उदार होना चाहिए, लेकिन प्रोफेशनल लाइफ में उदार बनने से आपको ही नुकसान होगा। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग है लेमन और लकी नंबर साबित होगा दो। भाग्य आज चौरासी प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए जरूरतमंद लोगों की मदद करते रहें। तुला राशि वाले लोगों के लिए हालांकि यात्रा में कष्ट के योग हैं, इसीलिए लंबी यात्रा को टालने से बचने की कोशिश करें। हास परिहास का वातावरण बना रहेगा। प्रेम प्रसंगों में क्षणिक सफलता की उम्मीद लगा सकते हैं। पर्यटन की योजना पर बात होगी। आज कार्यस्थल पर जो आपकी बुराई कर रहे हैं या आपसे कंपटीशन रखते हैं, उन पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। कला क्षेत्र से जुड़े हुए लोग प्रभावशाली व्यक्तियों से मिलकर अपना अनुभव शेयर करेंगे और उनसे जुड़ने का प्रयास करते रहेंगे। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग होगा भूरा यानी कि ब्राउन और आपका लकी नंबर है सत्रह। भाग्य आज चौसठ प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए सूर्य देवता को जल अर्पित करें।
वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए धन संबंधी सुविधा में कुछ विस्तार होने की संभावना बन रही है। राशि पर पड़ा चंद्रमा यात्रा करवा सकता है। यश और प्रसिद्धि प्राप्त कर सकेंगे। संतान को लेकर कोई शुभ समाचार प्राप्त होने से मन में प्रसन्नता का एहसास होगा। आपको अपने सीनियर्स को खुश करने के लिए अपने सहकर्मियों की चुगली नहीं करनी चाहिए। स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए आपको ज़्यादा चीनी और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग साबित होगा क्रीम और लकी नंबर है दो। भाग्य अस्सी प्रतिशत तक आज आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए ज़रूरतमंद लोगों की मदद करें। धनु राशि वाले लोगों के लिए यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो स्थानांतरण का योग बन सकता है। परिश्रम की अधिकता रहेगी, लेकिन लाभ की स्थिति इसके बावजूद भी कमजोर बनी रहेगी। व्यापारी वर्ग को आशानुरूप प्राप्ति में बाधा दिखाई देती है। नया वाहन खरीदने का योग बन रहा है। आज आप वाहन शोरूम में वाहन देखने भी जा सकते हैं। कुछ लोगों का जल्द ही ऑपरेशन होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। आज के लिए भाग्यशाली रंग आपका साबित होगा लाल और लकी नंबर है तीन। भाग्य आज सत्तर प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए योग प्राणायाम का अभ्यास करते रहें। मकर राशि वाले लोगों के लिए सोचे गए कामों के पूरा होने की संभावना है। चंद्र और नक्षत्र दोनों ही आपके पक्ष के हैं। महत्वपूर्ण कार्यों को करने का अच्छा समय है। कहीं से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। लोगों की आपके प्रति धारणा में सुधार आएगा। घर में इलेक्ट्रॉनिक सामान खराब होने की वजह से आज आपका पैसा खर्च होता हुआ भी दिखाई देता है। आज अपने लव पार्टनर को ये एहसास दिलाए कि कोई है जो उनकी भी परवाह करता है। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग है नेवी ब्लू और लकी नंबर साबित होगा सत्रह। भाग्य आज नब्बे प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए भगवान विष्णु की आराधना करें। kumb राशि वाले लोगों के लिए भौतिक सुख के लिए खर्च की अधिकता रहेगी, जिसके कारण पूरा दिन ही तनावग्रस्त बना रहेगा। बेहतर यही होगा कि लोगों की सलाह से ही कोई कार्य करें, इससे आपको हानि होने की आशंका बहुत कम हो जाएगी। आज सेल्स और मार्केटिंग से जुड़े हुए लोग नए डीलर बनाने के लिए मेहनत करते नजर आएंगे। तकनीकी लोग आज अपने लक्ष्य को पूर्ण करने की भरसक कोशिश करेंगे। मित्रों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। आज उनके साथ आपकी शाम बहुत खुशहाल रहने वाली है। लव लाइफ आनंद से बीतेगी। आज के लिए भाग्यशाली रंग होगा महरून और लकी नंबर साबित होगा नौ। भाग्य आज सत्तर प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए जरूरतमंद लोगों की मदद करें। मीन राशि वाले लोगों के लिए खर्च की अधिकता से चिंता बनेगी। दिन आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। सोच समझकर ही कोई निर्णय लें। मानहानि की आशंका बन सकती है। ऑफिस में आपको अनसुना किया जाएगा। दूसरों के कार्य में हस्तक्षेप करने से बचें। आज आपकी यात्रा कष्टकारी रहेगी। कोई कीमती सामान आपका खो भी सकता है। बाहरी मित्र आज केवल आपका धन ही खर्च कराएंगे। पार्टनरशिप में आप कोई भी व्यापार ना करें क्योंकि ग्रह गोचर आपके लिए उचित योग नहीं बना रहे हैं। आज के लिए आपका भाग्यशाली रंग होगा भगवा और लकी नंबर है आपके लिए दो। भाग्य आज पचानवे प्रतिशत तक आपके पक्ष में है। अच्छे परिणामों के लिए भगवान विष्णु की आराधना करें। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल को लेकर कोई भी शंकाएं हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.Com के साथ।